नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम कपिल सिक्का है। स्वागत है आपका study iq education platform में। आज जुडिशरी की सीरीज में हम करने जा रहे हैं minority rights in Indian constitution. जैसे कि हमेशा कंफ्यूजन बनी रहती है कि कौन minority है। आज देखेंगे कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन क्या डेफिनेशन देता है minorities को लेके, और साथ ही साथ ऐसे कौन से दो आर्टिकल्स हैं जो डेडिकेटेड हैं minority rights के लिए। अगर आप स्टेट जुडिशरी एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो इसके कोर्सेज हमारे पास अवेलेबल हैं। कोर्सेज नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक के थ्रू आप एक्सेस कर सकते हैं। कोर्सेज Prelims Mains दोनों को ध्यान में रखते हुए डिजाइन किए गए हैं और आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल है। साथ ही साथ आप मेरे सारे वीडियोस के पीडीएफ मेरे Telegram channel at the rate Kapil live से डाउनलोड कर सकते हैं। आप मुझे at the rate Kapil Sikka Twitter handle पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम समझेंगे कि minorities होता क्या है। हमेशा एक कंफ्यूजन रहता है कि ये minority नहीं है, वो minority नहीं है। एक क्वेश्चन सोसाइटी में उठता रहता है। साथ ही साथ कॉन्स्टिट्यूशन की अगर हम बात करें तो कॉन्स्टिट्यूशन ऐसे कौन से डेफिनेशन देता है जो ये बताता है कि ये particular set of people minority है और ये सेट ऑफ पीपल minority नहीं है। तो सबसे पहले अगर हम minority की डेफिनेशन की बात करें तो minority जो टर्म है वो हमने लिया है माइनर। माइनर एक लैटिन वर्ड है जो कहता है स्मॉल इन नंबर, मतलब संख्या में कम। ऐसी कोई भी जाति, जनजाति, पॉपुलेशन, religion जो संख्या में औरों के अधिक कम है। देखो यहाँ पे कम ही जो हम देखेंगे, स्मॉल इन नंबर्स देखेंगे, वो हम देखेंगे कंपैरेटिव एनालिसिस में कि कंपेयर करेंगे कि हिंदूज के अपेक्षा बाकी religion के लोग देश में कितने हैं। तो अगर हिंदू आपके 50-60%, 70%, 80% जो एक्चुअल पॉपुलेशन है 80%, अगर वहां तक आ जाते हैं तो इसका मतलब बाकी सारे जो रिलीजन्स होंगे उसको हम minority में टर्म कर देंगे। वैसे अगर आप यूनाइटेड नेशंस की बात करें तो minority यूएन के हिसाब से दो बेसिस पे डिवाइड की जाती है। एक है religion के बेस पे, एक है रीजन के बेस पे। मतलब religion वाली minority की कितने इस धर्म के लोग इस देश में हैं और रीजन इस एरिया में इस पर्टिकुलर, अ, धर्म के, इस पर्टिकुलर ट्राइब के, इस पर्टिकुलर लैंग्वेज के कितने लोग हैं। इसी के हिसाब से अगर आप UN sub commission on prevention of discrimination and protection of minorities की बात समझें, उनके हिसाब से अगर आप डेफिनेशन देखें तो उन्होंने कहा है कि हर वो समाज का नॉन डोमिनेंट ग्रुप जो प्रिजर्व करना चाहता है अपनी एथनिक, रिलीजियस, लिंग्विस्टिक बाकी ग्रुप ऑफ पॉपुलेशन से अपने लिंग्विस्टिक प्रेडिक्शंस, अपनी एथनिसिटी, अपने religion, अपनी लैंग्वेज को प्रिजर्व करके रखना चाहता है। प्रिजर्व कोई कब क्यों करेगा? जब वो संख्या में काफी कम होगा, स्मॉल इन नंबर्स होगा, minority होगा, तो उसको हम minority कह देंगे। लेकिन साथ ही साथ ये भी कहा जाता है कि ऐसे minorities जो हैं उनकी लॉयल्टी जो है वो स्टेट की तरफ बनी रहनी चाहिए। अगर हम भारत में बात करें, भारत में नेशनल कमीशन फॉर minority, अ, एक इंस्टीट्यूशन है, वो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को minority स्टेटस देता है और साथ ही साथ कैंसिल करता है। एक एडिशनल फैक्ट है, ये आपको पता होना चाहिए क्योंकि हाल ही में काफी लंबे समय से जामिया के कैंसिलेशन की बात चल रही थी।
अब चलते हैं कॉन्स्टिट्यूशन की तरफ, आर्टिकल 29। अगर आप आर्टिकल 29 की हेडिंग को पढ़े तो वहां पे क्लियरली मेंशन है protection of interest of minorities, minorities के इंटरेस्ट का प्रोटेक्शन। तो इससे हमें यह पता चल जाता है क्योंकि ये पार्ट 3 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन में है तो minorities को एक फंडामेंटल राइट है। अब आगे देखते हैं कि आर्टिकल 29 डेफिनेशन क्या देता है minorities की। आर्टिकल 29 सबसे पहली बात सिटीजन्स को मिलेगा, साथ ही साथ ये कहता है कि ऐसा कोई भी सिटीजन जो भारत की टेरिटरी में रह रहा है, यानी उसके लिए भारत की टेरिटरी में रहना जरूरी है, और उसकी एक डिस्टिंक्ट मतलब एक डिफरेंट लैंग्वेज है, डिफरेंट स्क्रिप्ट है, डिफरेंट लिपि है, डिफरेंट कल्चर है, औरों से भिन्न कल्चर है। अगर इन तीनों में से कोई भी एक चीज उस ग्रुप ऑफ पीपल के पास है, उस सिटीजन के पास है, तो हम उसको क्या बोलेंगे कि वो minority है। इसका मतलब कोई और डेफिनेशन हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं है, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन तीन ही आधार पे minorities की बात करता है। साथ ही साथ यह भी कहता है कि ऐसे ग्रुप ऑफ पीपल के पास फंडामेंटल राइट है कि वो अपनी लैंग्वेज, स्क्रिप्ट और कल्चर को प्रिजर्व करके चले। दूसरी बात यह भी कहा जाता है कि कोई भी सिटीजन, अगर आप आर्टिकल 29 क्लॉज 2 देखेंगे तो किसी भी सिटीजन को एडमिशन डिनाई नहीं किया जाएगा ऐसे किसी भी शैक्षणिक यानी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में जो स्टेट के द्वारा चलाया जा रहा है। लेट अस से अगर राज्य कोई कोई एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन चला रहा है, कोई कॉलेज चला रहा है, कोई स्कूल चला रहा है, तो वहां पे डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया जाएगा religion, रेस, कास्ट, लैंग्वेज और एनी ऑफ देम, इनके आधार पे। तो उस समय ये पता चल जाता है कि minorities के पास तो rights हैं ही हैं, साथ ही साथ अगर कोई भी पर्सन minority है तो उसका डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया जाएगा इन चार ग्राउंड्स पे किसी भी एजुकेशन इंस्टीट्यूशन में जो स्टेट यानी जो सरकार चला रही है। तो इससे हमें आर्टिकल 29 के बारे में यह पता चलता है कि तीन चीजों पे फोकस करता है, डिस्टिंक्ट लैंग्वेज, स्क्रिप्ट और कल्चर, और कहता है minorities को कि आपके पास राइट है इसको कंजर्व करके रखने का। अच्छा, कोर्ट के पास कई बार एक क्वेश्चन आया कि ये बताइए कि हम minorities गिने कैसे। अब आपने यहाँ जो डेफिनेशन दे दी बड़ी वेग सी है, हम कैसे गिने कि ये पर्सन minority है, वो पर्सन minority है। इनफैक्ट आप देखेंगे कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन रिलीजियस minorities की तो ऐसा सच बात करता ही नहीं आर्टिकल 29 में। तो यहाँ पे एक केस आता है रे एजुकेशन बिल, केरला रे एजुकेशन बिल। यहाँ पे कोर्ट कहता है हर वो ग्रुप ऑफ पर्सन, हर वो न्यूमेरिकल पॉपुलेशन कम्युनिटी जिसकी न्यूमेरिकल पॉपुलेशन 50% से कम है, मतलब स्टैटिस्टिक्स से मैथ्स का खेल है कि हर वो चीज़ जो 50 से कम होती है, 50% से कम होती है, वो minority हो जाती है। जैसे हम कहते हैं ना 49% शेयर होल्डिंग है तो minority शेयर होल्डर हुआ। तो इसी तरह से कोर्ट ने भी एप्लीकेशन किया। कोर्ट ने कहा ऐसी कोई भी कम्युनिटी जिसका न्यूमेरिकल पॉपुलेशन 50% से कम है उसे हम minority मानेंगे। तो यहाँ पे 29 में minorities कौन है ये बताया गया है। अब 30 में क्या है फिर? 30 में उन minorities को एक बेनिफिट दिया गया है कि आप अपनी लैंग्वेज, आप अपनी स्क्रिप्ट, अपना कल्चर प्रिजर्व कैसे करोगे, ठीक है। अब हमने पहली बात तो ये कह दिया ना 29 में कि आप प्रिजर्व कर सकते हो। 30 में ये बताया गया है कि ये minorities जो हैं कैसे प्रिजर्व करेंगे। यूजुअली कहा जाता है कि एजुकेशन एक बेस्ट मीडियम है अपने कल्चर को प्रिजर्व करने का। भाई आने वाली पीढ़ियों को एजुकेशन के थ्रू अपना कल्चर पढ़ा दो, वो कल्चर आगे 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 इनहेरिटेंस के साथ चलता रहेगा। तो यही चीज आर्टिकल 30 में 29 से लिंक करके लिख दी गई कि हर वो minority, यहाँ पे बात है रिलीजियस minority की, जो religion के आधार पे है, लैंग्वेज के आधार पे minority है। यहाँ पे क्लियर मेंशन कर दिया गया आर्टिकल 30 में कि religion के आधार पे अगर कोई minority है, लैंग्वेज के आधार पे कोई minority है, तो वो उनके पास एक फंडामेंटल राइट है कि वो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन को स्टैब्लिश कर सकते हैं। तो याद रखिएगा हमारी कंट्री में जब हम रिजर्वेशन की बात करते हैं सरकार के एंड से, तो religion के ग्राउंड्स पे रिजर्वेशन नहीं मिलता है, ठीक है। ट्राइबल के ग्राउंड्स पे मिल जाएगा, शेड्यूल्ड ट्राइब्स में अगर कोई है तो उसको मिल जाएगा, बट ऐसा नहीं कि कोई जैन है, मुस्लिम है तो उसको सरकार अपने एंड से रिजर्वेशन देगी। मतलब हमारे यहाँ जो रिजर्वेशन है वो कास्ट बेसिस आपको दिखेगा। लेकिन 30 में क्या होता है, 30 में एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन स्टैब्लिश करने का राइट दे दिया गया है किनको, minorities को। रिलीजियस minorities, हिंदूज छोड़ के सारे कम्युनिटीज यहाँ पे minorities हैं। 13% मुस्लिम, 2%, 1% पॉपुलेशन, 1% से भी कम बुद्धिस्ट पॉपुलेशन। तो ये सारी चीजें आपको minorities में दिखेंगी, ठीक है। सिर्फ हिंदू माने जाते हैं जो मेजोरिटी हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे आर्टिकल 30 में क्लियर मेंशन है कि religion के ग्राउंड्स पे और लैंग्वेज के ग्राउंड्स पे आप minority क्लासीफाई कर दिए जाएंगे। अब आप कैसे अपना प्रोटेक्शन करेंगे, आप एक एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन को स्टैब्लिश कर सकते हैं, एडमिनिस्टर कर सकते हैं। स्टैब्लिश भी करना है और एडमिनिस्टर भी करना है। वो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन आप ही को बनाना है और आप ही को उसको चलाना है अपनी चॉइस का। ये लिखा है 30 क्लॉज 1 में। साथ ही साथ 30 क्लॉज 2 में एक चीज और लिख दी गई है कि अगर ऐसा कोई इंस्टीट्यूशन बनाना है, ऐसा कोई भी एजुकेशन इंस्टीट्यूशन बन, बना हुआ है और स्टेट को उसमें ग्रांट देनी है, अगर स्टेट से ग्रांट मांगी जाती है तो स्टेट धर्म के आधार पे किसी भी तरह का डिस्क्रिमिनेशन, भेदभाव नहीं करेगा ग्रांट्स देने में। किसी भी तरह के एजुकेशन इंस्टीट्यूशन के, के साथ लैंग्वेज और religion के बेसिस पे डिस्क्रिमिनेशन नहीं करेगा। मतलब अगर एक स्टेट, मतलब लेट अस से दिल्ली स्टेट में एक खालसा कॉलेज है, सिख कॉलेज है, एक मुस्लिम कॉलेज है, एक जैन कॉलेज है, तो अब ये अगर स्टेट ने खालसा कॉलेज को फंड्स दिया है तो फिर वो मुस्लिम और जैन कॉलेज को भी फंड प्रोवाइड करेगा अगर वहां पे फंड्स की नीड है। तो यहाँ पे एक चीज और पता चल जाती है कि 30 क्लॉज 2 भी कहीं ना कहीं ये बताता है कि भारत एक सेक्युलर, धर्मनिरपेक्ष देश है। सेक्युलर है क्योंकि स्टेट का अपना कोई religion नहीं है, स्टेट सारे religion को एक साथ ट्रीट करता है। तो 30 क्लॉज 2 भी आप बता सकते हो कि ये भी बताता है कि हम सेक्युलर इन नेचर हैं। अच्छा, इसमें कुछ कोर्ट के पास केसेस आए अलग अलग समय पे, अलग अलग टाइम, तो कुछ केसेस देख लेते हैं 30 क्लॉज 2 से या 30 से रिलेटेड कि एजुकेशन इंस्टीट्यूशन मैनेज कैसे करेंगी minorities.
जैसे केस आया था डीएवी कॉलेज, तो डीएवी कॉलेज में ये कहा गया था कि पंजाब की सारी यूनिवर्सिटीज़ में पंजाबी ही मीडियम होगी लैंग्वेज का। अब सारी पॉपुलेशन पंजाबी तो नहीं है, वहाँ पे भी मेजॉरिटी पॉपुलेशन पंजाबी है या सिख कम्युनिटी है, पंजाबी स्पीकिंग है, जो लोग पंजाबी लिख भी सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं। लेकिन कुछ minority हिंदी, हिंदू कम्युनिटी भी थी वहाँ पे जो सिर्फ हिंदी जानती थी। उन्होंने केस कर दिया कि भाई पंजाब में तो हम minority हैं, तो फिर आप हम पे इम्पोज नहीं कर सकते पंजाबी, क्योंकि हम यहाँ पे minority हैं। तो कोर्ट ने भी यही कहा कि अगर वहाँ पे स्टेट में कोई दूसरी कम्युनिटी minority है तो मेजॉरिटी कम्युनिटी अपनी लैंग्वेज उन पे नहीं इम्पोज करेगी। तो कोर्ट ने यही कहा कि डीएवी कॉलेज को आप फोर्स नहीं कर सकते, क्योंकि डीएवी कॉलेज जो है वो एंग्लो वैदिक, एंग्लो वैदिक सिस्टम पे काम करता है, तो वो पंजाबी को मीडियम नहीं बनाएगा क्योंकि वहाँ पढ़ने वाले अधिकांश लोग हिंदी स्पीकिंग है। ठीक है, तो यहाँ पे ये कह दिया गया कि इस तरह से अगर किसी एक, एक स्टेट में एक पॉपुलेशन मेजॉरिटी में है तो वो minority पे अपनी, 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 अ, क्या कहते हैं, अपनी लैंग्वेज को इम्पोज नहीं कर सकती, इवन if वो minority जो कम्युनिटी है वो देश भर में मेजॉरिटी हो। मतलब हिंदूज देश भर में मेजॉरिटी है लेकिन पंजाब में वो minority माने जाएंगे और उनको फोर्स नहीं किया जाएगा कि वो गुरुमुखी में पढ़ाई करें। साथ ही साथ एक और केस आया Ravneet Kaur versus Christian medical college, इसमें कोर्ट ने कहा कि ऐसे प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस जो सरकार से किसी भी तरह का एड नहीं ले रहे, ठीक है, अगर वो सरकार से कोई एड नहीं ले रहे तब भी वो डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकते religion के ग्राउंड्स पे। याद रखना कि प्राइवेट इंस्टीट्यूशन है और उन्होंने किसी भी तरह की एड नहीं लिया, मतलब किसी तरह के सरकार से कोई पैसा नहीं लिया, वो फिर भी डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकते एडमिशन religion के ग्राउंड्स पे। ऐसा नहीं कि क्रिश्चियन कॉलेज है, यही हुआ था क्रिश्चियन मेडिकल कॉलेज में रवनीत कौर को एडमिशन डिनाई कर दिया गया था क्योंकि वो पंजाबी थी। तो यही कहा उन्होंने, कहा कि भाई हम तो अपने फंड से पैसा कॉलेज चला रहे हैं, Christian medical college Christian fund से पैसा चला रहे हैं, तो हम किसी पंजाबी को क्यों लें, किसी सिख कम्युनिटी के स्टूडेंट को क्यों लें। तो यही कहा गया था कि धर्म के आधार पे आप डिस्क्रिमिनेशन नहीं करेंगे, क्योंकि 29 क्लॉज 2 में क्लियर मेंशन है कि किसी भी तरह से डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया जाएगा। साथ ही साथ आप आगे देखेंगे <clears throat> स्टीफेंस केस एक और आता है। स्टीफेंस केस जो फेमस सेंट स्टीफेंस कॉलेज है दिल्ली का, यहाँ पे कुछ बातें कही गई। पहली बात ये कही गई कि देखो स्टीफेंस कॉलेज के साथ क्या इशू रहता है कि उसको कुछ फंड्स मिलता है अपने एल्यूमिनाई से, कुछ फंड मिलता है दिल्ली गवर्नमेंट से, कुछ फंड मिलता है सेंट्रल गवर्नमेंट से। अब ऐसे में क्राइसिस रहती है कि क्योंकि वो एक क्रिश्चियन minority कॉलेज के नाम पे स्टैब्लिश किया गया था आर्टिकल 30 क्लॉज 1 में, तो उसके कुछ अपने रूल्स एंड रेगुलेशंस चलते हैं जो दिल्ली यूनिवर्सिटी से अलग होते हैं। ऐसे में हर बार पॉइंट ऑफ एक, एक कॉन्टेक्स्ट बन जाता है, एक क्राइसिस का बन जाता है स्टेट और कॉलेज के बीच में या फिर यूनिवर्सिटी और कॉलेज के बीच में, जिसमें कॉलेज कहता है हम अपने हिसाब से अपने एडमिशंस लेंगे। तो यहाँ पे कोर्ट कई बार क्लियर कर चुका है कि 30 क्लॉज 1 में स्टीफेंस एक minority क्रिश्चियन कॉलेज की तरह स्टैब्लिश हुआ है। पहली बात, वो अपने हिसाब से अपना एडमिनिस्ट्रेशन कर सकता है, उसको यूनिवर्सिटी के रूल फॉलो करने की जरूरत नहीं है।
साथ ही साथ स्टीफन कॉलेज में एक चीज़ और कही गई कि अगर कोई minority कॉलेज आर्टिकल 30 क्लॉज 1 में स्टैब्लिश हुआ है तो वो अपने minority कम्युनिटी को 50% सीटें रिजर्व कर सकता है। 50% seat shall be reserve for the minority community, rest 50 can go to the other communities. और यहाँ पे जो कास्ट बेस्ड रिजर्वेशन है वो अप्लाई नहीं होता। तो यानी अगर आप स्टीफेंस में देखें तो 50% सीट्स जो है आपकी वो minority कम्युनिटी के लिए हैं, बाकी 50% सीट्स ओपन है। अब वो एससी को भी जा सकती हैं, एसटी को भी जा सकती है, जनरल को भी जा सकती है, किसी को भी जा सकती है। Non Christian SC ST general की बात हो रही है, ठीक है। तो याद रखिएगा। तो बाकी आप किसी भी को बाकी अदर सीट्स किसी को भी दे सकते हैं। साथ ही साथ जैसा कि आपने देखा है कि स्टीफेंस कॉलेज एक टेस्ट कंडक्ट कराता है, साथ में इंटरव्यू भी कंडक्ट कराता है। तो यहाँ पे वो क्लियर कहा है उन्होंने कि इंटरव्यू जो कंडक्ट कराते हैं वो उनका राइट है, क्योंकि इसके थ्रू वो अपने 50% क्रिश्चियन स्टूडेंट्स निकाल सकते हैं। तो आइडिया बस यही है कि minority कॉलेज में 50% सीट्स जो हैं वो रिजर्व होंगी आपके रिजर्व या minority कैटेगरी के लिए। इसी के बाद टीएमए पाई केस आया। टीएमए पाई केस में कुछ चीज़ें बदल दी गई। उसमें ये कहा कि अगर कोई अनएडेड इंस्टीट्यूशन है और वो स्टेट से फंड नहीं ले रहा है तो फिर वो अपने हिसाब से चला सकता है कॉलेज को, लेकिन उसको ध्यान रखना होगा कि वो जो भी एडमिशन प्रोसेस ले रहा है उस एडमिशन को वो फेयर और ट्रांसपेरेंट रखे। मतलब अगर वो स्टेट से फंड नहीं ले रहा है तो वो अपने हिसाब से एडमिशन्स ले सकता है, अपने हिसाब से वो वो रिजर्वेशन को डिनाई कर सकता है। ये बात 2001 की है, 2001 का टीएमए पाई फाउंडेशन केस है। इसे बहुत फेमस केस कहा जाता है एजुकेशनल रिजर्वेशन के सिनेरियो में। इसको हम आर्टिकल सिक्सटी फिफ्टीन में भी एक बार देखेंगे। तो टीएमए पाई में यह कहा गया कि अगर आप स्टेट से फंड नहीं ले रहे हो, अगर आप अपना प्राइवेट कॉलेज स्टैब्लिश करते हो तो प्राइवेट कॉलेज में आप अपना एडमिशन प्रोसीजर लगा सकते हो, साथ ही साथ आप किसी भी तरह का रिजर्वेशन नहीं रखो चलेगा, ठीक है, आपको रिजर्वेशन रखने की जरूरत नहीं है। इसको बाद में चेंज कर दिया गया पी ए इनामदार जजमेंट के बाद और अशोक ठाकुर के बाद। आपने देखा होगा मेरे 15 वाले आर्टिकल 15 के लेक्चर में कि 15 क्लॉज 5 के थ्रू इन कॉलेजेस में भी रिजर्वेशन आ गया। तो वो मुद्दा दूसरा है। तो टीएमए पाई में एक डिस्टिंक्शन बना दी गई कि एक स्टेट एडेड कॉलेज है और एक अनएडेड कॉलेज है। तो अनएडेड कॉलेज अगर किसी भी तरह का फंड नहीं ले रहा है तो उनको किसी भी तरह के <clears throat> एडमिशन प्रोसीजर को सर, सरकारी एडमिशन प्रोसीजर को फॉलो करने की जरूरत नहीं है। सबसे इंपॉर्टेंट केस लास्ट आता है अजीज बादशाह केस, एएमयू केस। इसमें यह कहा गया कि आर्टिकल 30 जो है वहां पे हेडिंग लिखी है right to establish and administer. ये वही केस है जिसमें एएमयू के स्टेटस को चैलेंज किया गया। तो यही कहा कि यूनिवर्सिटी जो है वो minority ने फॉर्मुलेट नहीं की, वो बनाई तो पार्लियामेंट ने, पार्लियामेंट के एक्ट से बनी थी, इसलिए ये एक minority कॉलेज यूनिवर्सिटी नहीं रहेगी क्योंकि इन्होंने स्टैब्लिश नहीं की, ये सिर्फ एडमिनिस्टर कर रहे हैं। आर्टिकल 30 में एडमिनिस्ट्रेशन और स्टैब्लिशमेंट दोनों साथ में होना चाहिए, तभी हम आपको minority का दर्जा देंगे। यूनिवर्सिटी स्टैब्लिश भी आप ही लोगों ने की है, चला भी आप ही लोग रहे हो, फंड्स चाहे आप सरकार से ले रहे हो, तो इसी के चलते बाद में डॉक्टर नरेश अग्रवाल केस में एएमयू का जो minority का टैग है वो ले लिया गया था, क्योंकि उसमें स्टैब्लिश एएमयू के लोगों ने नहीं किया था, सरकार ने किया था, एडमिनिस्टर जो है वो minority मुस्लिम कम्युनिटी कर रही थी। हमारे UPSC IAS के प्री कम मेंस के स्मार्ट कोर्सेज अवेलेबल हैं फ्लैट 50% डिस्काउंट के साथ। इन कोर्सेज को आप एक्सेस कर सकते हैं वेब के थ्रू, ऐप के थ्रू। आशा करता हूँ सीरीज आपको अच्छी, अच्छी लग रही होगी। मिलेंगे ऐसे ही आगे की सीरीज में, तब तक के लिए good bye, take care and God bless you all.